ज़ी फाइव ऐप डाउनलोड करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल फ्री।
रुकिए, हम ये बदला जरूर लेंगे। आप फिक्र मत कीजिए चाचा जी, कृष्णा का परिवार उसके बहुभोज में नहीं जाएगा।
तुम्हारा बात सुन के लगता है कि तुम इन दोनों से ज्यादा समझदार हो। शाबाश बिटिया, शाबाश।
बेटा क्या कर रही हो? ये वही Tuntun Singh है जो हम सबको धोखा दिया था।
हमको सब पता है, हम कुछ नहीं भूले हैं पापा, और ना ही किसी को कुछ भूलने देंगे।
पर एक बात हमारे समझ में नहीं आया कि हम Tuntun Singh का मदद काहे करें।
हम Tuntun Singh की कोई मदद नहीं कर रहे, हम बस ये चाहते हैं कि पिंटू और कृष्णा के बहुभोज में कोई ना कोई तमाशा हो। और जब कोयला खदान देखेगी ना कि उसका परिवार बहुभोज में नहीं आया, तब वो रोएगी। जब वो रोएगी तो Pintu Singh रोएगा, और जब वो दोनों रोएंगे ना, तब हमको सुख मिलेगा।
देखो, ये सारा इंतजाम एकदम बढ़िया होना चाहिए। इलाका का बड़का बड़का लोग आने वाला है, सारा बंदोबस्त एकदम गजब हो, एकदम गजब, समझ गए? जाओ खाना वाला के देखो।
बाबूजी, सबको बोल दिए हैं, लगभग सभी लोग आने वाले हैं।
हाँ अच्छा,
बुआ दादी को लाने के लिए गाड़ी भेज देते हैं।
ये बहुत अच्छा किया मास्टर। कहा है कि उनका ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। एक तो वो परिवार में सबसे बड़ी है, फिर उनका ना कोई ना कोई बाल है ना बच्चा है। और Pintu Singh का शादी में नहीं आ पाई थी, तो बोली थी कि बहू भोज में अवश्य आएंगी। बहुत अच्छा किया बेटा, शाबाश।
वसंत काका, अब वसंत काका, माधव यहाँ आया है क्या? अब ठीक है।
अब बहुरिया यहाँ आइए।
ये तुम्हारा माँ जी कहाँ चली गई है?
बाबूजी माँ है ना, खास खास रिश्तेदारों को न्योते में देने वाला साड़ी निकाल रही हैं।
अच्छा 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 सुनो दुल्हन, तुम्हारी देवरानी को अपना रिश्तेदार सबके बारे में बता देना। अब कौन कौन लगता है और कौन कितना खास है। अब वो बेचारी तो नहीं आई है ना, उसको क्या मालूम है।
जी बाबूजी, हम अभी जाके कृष्णा को सारे रिश्तेदारों के बारे में अच्छे से समझा देते हैं।
हमारा परिवार के लोग सब मजेदार हैं और निराले भी। सबसे पहले आते हैं हमारे चाचा। उनका प्रॉब्लम ये है कि वो हर किसी को अपना कहानी सुनाने लग जाते हैं, भले उस कहानी का ना सर हो ना पैर, लेकिन वो सुनाते हैं। और हमको पूरा यकीन है अगर वो अपना कहानी किसी ऐसे इंसान को सुनाएंगे जिसको फांसी होने वाला है, उनका कहानी सुन के वो उसी वक्त फांसी लगा लेगा। और फिर बारी है हमारे बलिया वाले मामा की। हम उनको कुंभकर्ण का अवतार बोलते हैं। उनका एक प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम ये है कि वो कहीं पे भी कैसे भी सो जाते हैं। और सबसे ज्यादा भयंकर है हमारी बुआ दादी, नाम फूल कुमारी। वो कहा ना, कोई उनको कुछ कह नहीं सकता क्योंकि वो सबसे बड़ी है। उनकी भी एक प्रॉब्लम है, वो हर बात में मीन मीक निकालती, चाहे फीकी हो तो शिकायत, चाहे मीठी हो तो शिकायत। और उनका एक खास बात बताएं, उनको अपना बहू सबसे ज्यादा चिंता अपना पोता पोती का रहता है। लेकिन डरने का कोनो जरूरत नहीं है।
चलो ये भी अच्छा है जो पिंटू जी ने हमारा काम आसान कर दिया। अब तो कृष्णा को सारे रिश्तेदारों के बारे में पता चल ही जाएगा।
नमस्ते मैडम। मैडम वो डी सी साहब ने कुछ फाइलें भेजी हैं ऑफिस में, अर्जेंटली साइन चाहिए आपका।
ओहो, अगर फाइल पे अर्जेंट साइन चाहिए तो हम अभी थोड़ी देर में। मिथिलेश जी, अभी तो घर से निकलना मुश्किल होगा। आप एक काम करिए, आप वो फाइल यहाँ घर पे भिजवा दीजिए, हम तुरंत साइन करके दे देंगे।
ठीक है मैडम, हम अभी घर पे भिजवा देते हैं।
ठीक है।
एक और बात बताएं, thank you.
Mention not. वैसे इसमें thank you का कोई ज़रूरत नहीं है।
और तुमको भी हमारे रिश्तेदार से डरने का कोनो जरूरत नहीं है। अरे हम अभी आते।
चाची चाची ये देखो, दादाजी ने हमारा कार्ड पे नाम छपाया है।
अरे वाह, हमारे नाम के नीचे तो पापा का नाम होना चाहिए था, पर इसमें तो पापा का नाम ही नहीं।
माँ, हम दीदी के बहुभोज में कहाँ पहने? हमारे पास ना तो कोई ऐसी साड़ी है और ना ही कोई सलवार सूट। सभी शादी में पहुंच चुके हैं हम तो।
अरे तो तुम अपना नीला वाला लहंगा चोली पहन लो, वो तुम पर बहुत फबेगा।
हाँ, ये तुम ठीक कर रही हो। और वो इतना सारा लाइट में वो नीला रंग तो और भी खिलेगा। इस बार तो हम खूब सारे फोटो खिंचवाने वाले हैं।
श्रीमती Saraswati Raj, कछु सोची का का देना है बिटिया और दामाद को?
ये Dehati यहाँ का करने आई है?
भैया भौजी, हम Dehati के किए पर शर्मिंदा हैं।
हाँ दीदी, आप हमको माफ कर दीजिए, हम पगला गए थे जब हम आपको गुस्सा में ही सब बोल दिए। आप तो जानती हैं कि जब एक माँ की बेटी की जिंदगी बर्बाद होती है तो तब माँ का क्या हाल होगा।
आप लोगों को दीदी के बहुभोज में चलने का तैयारी करना है या फिर इस सब फालतू बातों में समय बर्बाद करना है?
अरे दीदी, चंचल एकदम सही कह रही है। हम तो चाहते हैं कि आप लोग खूब अच्छा से तैयार होके कृष्णा के बहुभोज में जाएं, और हम तो तभी मानेंगे दीदी जब आप लोग हमको भी सेवा का मौका देंगे कि आप हमको माफ कर दी। और दीदी, हम ही अपना और पिड़की का गहना और कपड़ा लाए हैं। ये एक से एक महंगा साड़ी है और गहना लाए हैं। आप लोग अपना हिसाब से देख कर पहन लीजिएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल, हम तो चाहते हैं कि आप सच समझ के वहां जाइएगा, और हम तो चाहते हैं कि उनके रिश्तेदारों को पता नहीं चलना चाहिए कि शादी से पहले आप उनके यहाँ नौकर थे।
भैया हम समझ रहे हैं कि आपको हमारा बात जो है ना वो थोड़ा बुरा लगा है, लेकिन क्या करें, सच तो ये है ना, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि उनके लोग ये कहें कि उनका रिश्ता जो है छोटे घर में हुआ है और कृष्णा को ताना मारे कि उनके माँ बाप का कोई हैसियत नहीं है। हाँ, पिंटू और उसका परिवार तो शायद कुछ ना कहे, लेकिन जात बिरादरी और रिश्तेदारों का मुंह कैसे रोकेंगे? अब आप सब तो वहां खा पी के वापस आ जाएंगे और उसके बाद कृष्णा का जो आदाब शनाब सुनना पड़ेगा वो सब आप सह लेंगे का?
अरे ये क्या कर रहे हैं आप पिड़की के पापा कि भैया जी हुआ ना जाएं? अब भैया जी गरीब हैं तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि अपनी बिटिया के बहुभोज में न जाएं।
अरे हम कहाँ कह रहे हैं कि वहां ना जाएं, अरे जाएं। हम।
ज़ी फाइव ऐप डाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री।